हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साईफाई स्टडी में। स्टूडेंट्स, आज की इस Video में हम लोग अध्याय 12 पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन का परिचय पढ़ने वाले हैं। इस Video में स्टूडेंट्स इस चैप्टर से रिलेटेड बेसिक से बेसिक पार्ट को हम लोग समझने वाले हैं। एक एक फार्मूले को आपको कॉन्सेप्ट सहित समझाने वाला हूं। अगर आप पूरा Video देख लेते हैं तो एक भी फार्मूला आपको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और निश्चित ही रूप से यह चैप्टर आपको बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। यहाँ पे आप कुछ फार्मूले देख रहे हैं, नीचे तक बहुत सारे फार्मूले हैं, सभी फार्मूलों को हम लोग कॉन्सेप्ट सहित समझने वाले हैं। इस परिचय Video में हम लोग घन, घनाभ, बेलन, शंकु, गोला, अर्धगोला, इन सभी के फार्मूलों के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे इन फार्मूलों को देखिए, यहाँ पे फार्मूलों को हमने लिख रखा है, इसको अब हम लोग समझने वाले हैं। तो चलिए इन फार्मूलों को समझते हैं, Video को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे दो आकृति आप देख रहे होंगे, यह आपका घन है और यह आपका घनाभ है। अब कैसे पहचानेंगे घन और घनाभ को? तो देखिए, घन और घनाभ में वही अंतर होता है जो अंतर आपका आयत और वर्ग में होता है। घन में क्या होता है कि घन की जो सभी आकृतियां होती हैं वह एक समान होती है, यानी इसकी लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट या सभी क्या होती हैं, एक समान होती हैं। और घनाभ में क्या होता है, घनाभ में इसका लेंथ, इसकी ब्रेड्थ और इसकी हाइट यह सभी जो है अलग-अलग होती हैं। यही अंतर होता है घन और घनाभ में, यानी इसमें घन में इसकी सभी जो साइडें होती हैं, यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सभी समान होती है, और घनाभ में यह क्या होता है, अलग-अलग होता है, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सभी अलग-अलग होती हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि घन और घनाभ में आप अंतर समझ गए होंगे। अब देखिए इसको आगे कैसे क्या करेंगे, एक एक फार्मूले को समझते हैं। चलिए पहले घनाभ से समझते हैं। तो यह घनाभ है और यह घनाभ की लंबाई है। क्या है, घनाभ की लंबाई, यह उसकी चौड़ाई है, ब्रेड्थ जिसे कहते हैं, यह लेंथ, और यह उसकी हाइट है। ठीक है, यानी घनाभ में लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट यह तीन चीजें आती हैं। यहां पे एक छोटी सी आकृति हम आपके लिए बना रखे हैं फार्मूलों को समझने के लिए, ताकि समझने में आसानी हो। ठीक है ना, यहाँ पे इसकी सहायता से हमें समझने में आसानी हो। तो देखिए यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं कि यह बिल्कुल ऐसी ही आकृति है घनाभ के आकार का, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको। ठीक है, यहाँ पे भी इसके छह फेसेस हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। ठीक है, अब चलिए इस पे समझते हैं। देखिए सबसे पहले यह क्या है, यह इसकी लंबाई है और यह उसकी क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी। ठीक है ना, यह लंबाई और यह ऊंचाई, यह ऊंचाई है तो इधर यह भी ऊंचाई होगा और यह क्या हो जाएगा, यह उसकी चौड़ाई हो जाएगी। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इस बात को समझ गए होंगे। यह लंबाई है, यह चौड़ाई है, यह लंबाई और यह उसकी जो चौड़ाई है वह क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी। ठीक है, अब यह ऊंचाई है तो यह भी उसकी ऊंचाई होगी और यह क्या हो जाएगी, चौड़ाई। जैसे देखिए यही, यही आकृति है, यह लंबाई, यह क्या है उसकी ऊंचाई, और यह वाला जो पोर्शन है यह उसकी चौड़ाई। ठीक है, अब यह चौड़ाई है तो यह भी चौड़ाई होगी। ठीक है, अब देखिए जब इधर यह चौड़ाई और यह ऊंचाई तो इधर भी वैसे ही होगा।
यह आपका चौड़ाई और यह ऊंचाई, ठीक है। अब देखिए यह आपका लेंथ इधर है और यह ऊंचाई है, तो इधर भी सेम उसके अपोजिट साइड भी वैसे ही होगा। यह यल हो गया और यह एच हो गया, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए जब यह ब्रेड्थ है, ठीक है ना, यह आपका ध्यान से समझ लीजिए, यहाँ पे देखिए यह आपका क्या है, चौड़ाई है, तो इधर भी चौड़ाई होगा, यह वाला पोर्शन भी आपका चौड़ाई होगा, ठीक है ना। यह वाला पोर्शन भी जब यह देखिए यह चौड़ाई है तो यह भी चौड़ाई होगा, और यह क्या है, लंबाई है, तो जब यह लंबाई है चौड़ाई तो इधर भी सेम वैसे ही होगा, यह लंबाई और यह चौड़ाई, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि इन सभी भागों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए अब आप एक चीज देख रहे होंगे कि अगर आप किसी एक भाग को आप देखें तो वह आपको आयत दिख रहा होगा। क्या दिख रहा होगा? आयत दिख रहा होगा। देखिए कुछ इस प्रकार की आकृति आपको दिख रही होगी। अगर इसके किसी एक भाग को आप देखें तो यह देखिए हम लोग इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं, यानी वक्र पृष्ठ निकालेंगे, संपूर्ण पृष्ठ निकालेंगे, इसका आयतन निकालेंगे, सब कुछ समझने वाले हैं। कुछ इस प्रकार की आकृति आपको दिख रही है। यह एक आयत की आकृति है। देखिए जैसे इसको आप देखेंगे तो यह क्या बन रहा है, आयत बन रहा है, ठीक है। और आयत में यह क्या है, यह उसकी लंबाई है, यानी यह यल है, और यहां पे यह क्या है, यच है। अब मैं आपसे कहूं कि अगर आयत का क्षेत्रफल निकालना है तो आप कहेंगे कि आयत का जो क्षेत्रफल होता है वह होता है लंबाई गुणे में चौड़ाई। चौड़ाई यहां पे यच है तो यल गुणे यच, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप समझ गए होंगे। अब देखिए जब यह यल और यच है तो इसके पीछे भी एक भाग होगा, यहां पे भी यल और यच है, यानी यल गुणे यच प्लस यल गुणे यच, यानी हम संपूर्ण पृष्ठ निकाल रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, यल गुणे यच प्लस यल गुणे यच। अब देखिए एक भाग का तो हो गया, चलिए दूसरे भाग पे चलते हैं। अब देखिए यह आपका लंबाई और यह आपका चौड़ाई, यानी यह बी है, ठीक है ना, यह बी है, यानी यह, यह भी क्या है, एक आयत के आकार का बन रहा है। तो अब इसका भी क्या हो जाएगा, समझिए ध्यान से, यह क्या हो जाएगा आपका लेंथ गुणे ब्रेड्थ। अब जो इधर होगा अपोजिट साइड भी वही होगा, तो यह भी हो जाएगा लेंथ गुणे ब्रेड्थ। अच्छा इसको थोड़ा सा सरल कर लें, हल कर लें हम लोग, तो क्या होगा देखिए यल एच यल एच, तो यह, यह क्या हो जाएगा आपका यल एच यल एच, यानी टू जुड़ जाएगा दोनों, तो क्या हो जाएगा दो यल एच। यह भी क्या होगा L B plus L B, ठीक है ना, यल गुणे बी और यह भी यल गुणे बी ही है, बीच में कोई चीज नहीं है तो गुणा का है, ठीक है, तो यह भी हो जाएगा टू एल बी, ठीक। अच्छा अब देखिए दो भाग का तो हम लोग कर लिए। अब देखिए यहाँ पे आपका लेंथ हो गया, हाइट हो गया और लेंथ और ब्रेड्थ इधर हो गया। अब एक भाग यह बचता है, देखिए यह अब यह भी क्या है, यह भी एक आयत के आकार का दिख रहा है, तो यह उसकी लंब, यह ब्रेड्थ और यह हाइट हो गई, ठीक है ना, यानी यह जो भाग है जो लंबाई उसकी हो गई अगर देखा जाए वैसे आयत की केस में, तो वह बी है और यह एच है, तो यह भी क्या होगा बी गुणे एच और प्लस बी गुणे एच, यानी यह क्या हो जाएगा टू बी एच, ठीक है ना। अच्छा, अब देखिए कि जब संपूर्ण पृष्ठ, अब सभी भागों का हमने क्षेत्रफल निकाल लिया, यानी इस भाग का क्षेत्रफल, इस भाग का क्षेत्रफल पीछे वाले का, फिर इस भाग का क्षेत्रफल, इसके पीछे वाले भाग का क्षेत्रफल, प्लस इस भाग का क्षेत्रफल और इसके पीछे भाग का क्षेत्रफल, यानी छह भागों का क्षेत्रफल हमने निकाल लिया, ठीक है। अब जब भी देखिए, जब एक साइड का जो क्षेत्रफल होगा उसके पीछे का क्षेत्रफल उसी के समान होगा, ठीक है ना। जो क्षेत्रफल इधर का होगा वही उसका क्षेत्रफल पीछे वाले भाग का भी होगा, जो क्षेत्रफल इसका होगा उसके अपोजिट साइड का भी क्षेत्रफल वही होगा। तो यह क्या आ गया, two length breadth, two length height, two length height, two length breadth और टू ब्रेड्थ हाइट। अब इन सभी को जोड़ दें तो यही हमारा संपूर्ण पृष्ठ हो जाता है घनाभ के केस में। अब देखिए इन सभी में हमें टू कॉमन मिल रहा है तो टू कॉमन ले लें। अच्छा, अब इसको लिख लेते हैं, देखिए length breadth plus breadth height plus height length, ठीक है ना। हम इसको इस सीक्वेंस में लिख सकते हैं या आप किसी को पहले किसी को बाद में लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यह आपका होता है स्टूडेंट संपूर्ण पृष्ठ, यानी two length breadth, breadth height और हाइट लेंथ, ठीक है। यह होता है घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ। अब वक्र पृष्ठ की बात करते हैं। वक्र पृष्ठ में देखिए क्या होता है। वक्र पृष्ठ में कहता है, जैसे मान लीजिए कि एक कमरा है जो कि घनाभ के आकार का है, तो वक्र पृष्ठ का मतलब होता है कि उसके चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होता है वह वक्र पृष्ठ होता है, और जो नीचे वाला भाग है और जो छत वाला भाग है उसको छोड़ देते हैं। तो जो नीचे वाला भाग है और ऊपर वाला भाग है वह लेंथ और ब्रेड्थ होता है। यानी इस वाले पोर्शन को अगर हम निकाल देंगे, इस वाले पोर्शन को, क्योंकि यही है आपका, यह आपका नीचे वाले भाग का, यानी जो कमरा है, कमरे का जो निचला भाग है, फर्श वाला वह और छत वाला, उसी का यह क्षेत्रफल है two length two L B, ठीक है ना। क्योंकि जो छत का निचला भाग है यानी जो रूम का फर्श वाला भाग है वह लंबाई गुणे चौड़ाई होता है और ऊपर वाला भाग भी लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो अगर इसको निकाल दें, यानी इसमें से अगर हम इन दोनों को छोड़ दें तो जो वह आता है वह आपका वक्र पृष्ठ हो जाता है, यानी टू, अब देखिए यह क्या आ गया आपका L H plus two B H, ठीक है। यहां से हमें कुछ कॉमन मिल रहा है, टू को मिल रहा है और हमें एच भी कॉमन मिल रहा है, तो बचा क्या, टू एच कॉमन हो गया, एल प्लस बी, यह हो गया वक्र पृष्ठ, ठीक है ना। यह क्या हो गया, यह हो गया उसका वक्र पृष्ठ, किसका, घनाभ का। यह घनाभ का क्या हो गया, वक्र पृष्ठ हो गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। यह घनाभ का क्या होता है, वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ का मतलब कि उसकी चारों दीवारों का क्षेत्रफल बात कर रहा है, ठीक है ना, यानी उसका फर्श और जो छत वाला भाग होता है उसको छोड़कर। अब देखिए कि आयतन क्या होता है। आयतन, तो आयतन यहां पे देखिए, आयतन होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यानी लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, ठीक है ना। अगर तीनों का हम गुणा कर दें, यहाँ पे लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों का गुणा कर दें तो वह हमें क्या प्राप्त होता है, आयतन प्राप्त होता है, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। जैसे यह आपकी, आपका शेप है तो यह लंबाई, यह वाला पोर्शन चौड़ाई, यह ऊंचाई, तीनों का जब गुणा कर देंगे तो वह हमें आयतन प्राप्त होगा, ठीक है।
I hope कि घनाभ के तीनों पॉइंटों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगर घनाभ समझ गए हैं तो घन समझना आपके लिए बहुत ही आसान काम है। देखिए कैसे, आइए समझते हैं उसको। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यही तीन सूत्र हैं, ठीक है ना, घनाभ के केस में भी यही है और घन के केस में भी। तो हम लोग घनाभ का समझ चुके हैं, अब घन का समझते हैं। देखिए चलिए, अब आपको यह पता है कि जो घन होता है उसकी सभी साइडें समान होती हैं। हम मान लेते हैं कि वह साइडें ए हैं। आप कुछ भी मान सकते हैं, कहीं पे आपको यल लिखा हुआ मिलता है, कहीं पे ए लिखा हुआ मिलता है। हम मान लेते हैं कि यह जो घन है उसकी भुजा ए है, ठीक है। तो ए उसकी लंबाई भी, ए उसकी चौड़ाई भी और ए उसकी ऊंचाई भी, यानी यह सभी जो है क्या हो गई, एक समान हो गई। अब जब यह सभी एक समान हो जाएगी तो यहां से देखिए हमें क्या मिलेगा, ध्यान से समझिएगा। अब यहां से हम कहें कि संपूर्ण पृष्ठ तब क्या होगा उस केस में, मैं यहां पे कहूं कि ए टू तो पहले से ही है, इसी में हम क्या कर दें, मान रख दें, यानी यह सभी क्या हो जाएगा, ए ए ही। तो देखिए ए गुणे ए यानी ए स्क्वायर प्लस ए गुणे ए यानी यह भी ए स्क्वायर प्लस ए गुणे ए यानी यह भी ए स्क्वायर। इसको और हल कर देंगे तो दो A square A square A square यानी थ्री ए स्क्वायर हो गया, ठीक है ना। इनका गुणा कर देते हैं, दो तीन छह, छह ए स्क्वायर, यानी जो संपूर्ण पृष्ठ होता है किसका, घन का। संपूर्ण पृष्ठ जो होता है घन का, हम घनाभ की बात कर चुके हैं, यहां पे लिख देते हैं घन, ठीक है ना। तो संपूर्ण पृष्ठ जो होता है वह होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्या होता है बच्चों, सिक्स ए स्क्वायर, या क्योंकि यहाँ पे जो घन की सभी साइडें क्या होती हैं, समान होती हैं, ठीक है। आइए वक्र पृष्ठ को समझते हैं। सेम वही काम यहाँ पे भी आप कर सकते हैं। या आपका टू, जो हाइट भी है वो अभी ए है, लंबाई भी ए है, ए है और चौड़ाई भी ए है, ठीक है ना। इसको हल कर लेते हैं तो देखिए टू ए ए ए यह भी क्या हो जाएगा, टू ए, ठीक है ना। ए ए क्या हो जाएगा, टू ए, टू ए यहां भी टू ए यहां भी गुणा कर देते हैं, दो दूनी चार और यह ए स्क्वायर, तो यह हो जाता है उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या उसका वक्र पृष्ठ, किसका, घन का वक्र पृष्ठ, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप एक एक पॉइंट को अच्छी तरह समझ रहे होंगे। देखिए यह सभी बातें हम आपको Class 9th में बता चुके हैं, फिर भी एक बार रिमाइंड करा रहे हैं ताकि आप अच्छी तरह समझ जाएं। और निश्चित रूप से अगर आप पूरा Video देख लेते हैं तो मेरे हिसाब से आपके मन में कहीं पे भी कोई प्रकार का, किसी भी प्रकार का प्रश्न नहीं रह जाएगा। फिर भी अगर रह जाता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए लेंथ ब्रेड्थ हाइट, तो घनाभ के केस में अभी हमने बताया कि सभी चीजें समान है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट सभी समान है, यानी एल की वैल्यू भी ए है, बी की वैल्यू भी ए है और एच की वैल्यू भी ए है, तो यह क्या हो जाएगा, ए पे पावर थ्री, ठीक है ना। यह क्या हो जाएगा, ए पे पावर थ्री। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जहां पे भी किसी का भी आयतन पूछे तो आयतन हमेशा, अगर मान लीजिए आपका लेंथ ब्रेड्थ हाइट अगर मीटर में है तो घन मीटर आप लिखेंगे, अगर मीटर में दिया हुआ है सभी तो आप घन मीटर लिखेंगे या मीटर का क्यूब लिखेंगे, इसको भी आप घन मीटर ही कहते हैं, मीटर का क्यूब। अगर कहीं पे क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो उसको अगर मान लीजिए मीटर में है तो मीटर स्क्वायर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, या वर्ग मीटर आप लिख सकते हैं, वर्ग मीटर, ठीक है। अगर सेंटीमीटर में है तब घन सेंटीमीटर या सेंटीमीटर का क्यूब, वैसे ही यहां पे भी इस बात को आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। यह घन, घनाभ, शंकु, बेलन, गोला सभी के लिए यह बातें अप्लाई होती हैं, ठीक है ना।
तो I hope कि इन दोनों आकृतियों के बारे में आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगली आकृति के बारे में बात करते हैं। अगली आकृति आपकी है बेलन। तो बेलन के एक एक फार्मूले को यहाँ पे समझते हैं। अब देखिए यह बेलन है आपका। अब आप यह देख रहे होंगे कि यह जो पोर्शन है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम आपको दिखा दे रहे हैं। देखिए यह आपका कुछ बेलन के आकार का है, इसको समझिएगा ध्यान से। यह आपका एक बेलन के आकार का है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे यह एक सिलेंडर है। अब ठीक है ना, अब देखिए यहाँ पे यह जो होता है निचला भाग आपका एक सर्कल की तरह दिख रहा है और यह इसकी त्रिज्या है और यह इसकी क्या है, हाइट है। यह इसकी क्या है, हाइट है, यह हाइट, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वक्र पृष्ठ के बारे में। किसके बारे में? वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ का मतलब यह होता है कि जैसे देखिए यह पूरा शायद आपको दिखाई दे रहा होगा, ऐसा उम्मीद करते हैं। तो यह जो भाग है जिसको हम पूरा टच कर पा रहे हैं ऐसे, तो यह उसका वक्र पृष्ठ कहलाता है। अब समझिए कि अगर यह वक्र पृष्ठ है, ठीक है ना, तो ध्यान से समझिएगा, अगर यह वक्र पृष्ठ है तो हम क्या कर सकते हैं। देखिए इसके लिए समझने के लिए आपको बताते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम एक सिलेंडर बना रहे हैं, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा। देखिए मैं कहूं कि इस पेज को मोड़कर, ठीक है ना, इस पेज को मोड़कर क्या बना रहे हैं, एक सिलेंडर बना रहे हैं। कुछ इस प्रकार की आकृति आप देख सकते हैं यहाँ पे। यह एक सिलेंडर की आकृति क्या है, ऐसे देखिए, देखिए यह सिलेंडर है। तो आप यह कहेंगे कि जब यह एक सिलेंडर है तो यह वाला जो पोर्शन है, ठीक है ना, यह वाला जो पोर्शन है क्या हुआ। अब देखिए जब इस सिलेंडर को हम ओपन करेंगे तो सिलेंडर में आप देखिए यह वाला जो पोर्शन है उसकी हाइट है, क्या है यह, यह वाला पोर्शन हाइट है। अब अगर हमें यह वाला भाग पता चल जाए, देखिए अब इसको हम ओपन करते हैं, पहले इस बात को समझिएगा ध्यान से। देखिए यह जब ओपन कर दिए तो आप इस आकृति को देख रहे हैं कि यह जो आकृति है बन रही है, यह क्या बन रही है, यह एक आयत बन रहा है। क्यों? क्योंकि इस पेज को जब हम मोड़ रहे हैं, ध्यान से समझिएगा, देखिए इस पेज को जब मोड़ रहे हैं तो यह एक, यह वाला पोर्शन एक वृत्त बना और यही वृत्त की परिधि होती है। क्या होती है यह वृत्त की, अगर यह वृत्त है तो यह वृत्त का परिधि होता है, ठीक है ना। वृत्त वाले लेसन में हम आपको अच्छी तरह यह बातें समझा चुके हैं। तो यह वृत्त का परिधि होता है। अब अगर इसको हम खोलते हैं तो यह तो उसका जो लंबाई है, अगर यह आकृति कौन सी है, यह आकृति आपकी बन रही है आयत बन रही है, और आयत की यह क्या है, लंबाई है। और लंबाई यानी यही लंबाई जब मोड़ रहे हैं तो यह बेलन की परिधि बन जा रही है, और बेलन की परिधि आप जानते हैं वह होता है टू पाई आर, ठीक है। अब देखिए इसको जब हमने मोड़ा तो आप यह देख रहे हैं कि मोड़ने पर यह वाला जो पोर्शन है वह उसकी ऊंचाई है। यह वाला पोर्शन क्या हो रही है, ऊंचाई है, यानी यहाँ पे आकृति में देख सकते हैं यह उसकी क्या है, ऊंचाई है। यानी उसकी परिधि और ऊंचाई का जब गुणा कर देंगे तो वह हमारा वक्र पृष्ठ हो जाता है। अगर हम उसकी परिधि और ऊंचाई का गुणा कर दें तो वह क्या हो जाता है, उसका वक्र पृष्ठ हो जाता है, यानी टू पाई आर एच। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। यानी यहाँ पे जब हम इसको ओपन करेंगे, जैसा कि अभी हमने पेज से आपको बनाकर बताया कि जब ओपन करेंगे तो वह एक आयत हो जाएगा। और यहाँ पे टू पाई आर एच कैसे हुआ यह समझिए। अगर आयत के क्षेत्रफल की बात करें तो लंबाई गुणे चौड़ाई, तो यहाँ पे चौड़ाई जो है ऊंचाई है, तो यानी लंबाई क्या हो गया, उस वृत्त की परिधि हो गई, यानी टू पाई आर, और ऊंचाई जो है क्या हो गई, या जो चौड़ाई उसकी है वह ऊंचाई हो गई। तो आयत, आयत का क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी लंबाई टू पाई आर और यह एच बराबर टू पाई आर एच, ठीक है। तो I hope कि इस फार्मूले को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या वक्र पृष्ठ क्या हुआ, या बेलन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यह हो जाएगा टू पाई आर एच, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पे जो भी बातें कर रहे हैं वह बेलन के बारे में बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए संपूर्ण पृष्ठ की बात करते हैं। संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमने जो यहाँ पे क्षेत्रफल निकाला है वह इस वक्र वाले भाग का, यानी यह जो है इसका, यह जो भाग है इसके चारों तरफ का जो मुड़ा हुआ भाग है, वक्र भाग है, उसका निकालना है। अगर संपूर्ण पृष्ठ के लिए हम क्या करेंगे, संपूर्ण पृष्ठ या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल एक ही होता है। अब संपूर्ण पृष्ठ के लिए अगर हम इसके ऊपर वाले भाग का क्षेत्रफल जो कि वृत्त के आकार का है और इसके नीचे वाले भाग का क्षेत्रफल यह भी एक वृत्त के आकार का है, उस क्षेत्रफल को इसमें जोड़ दें तब संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा। तो आप, आप देख रहे हैं यहाँ पे सिलेंडर का जो ऊपर वाला भाग है, यानी बेलन का जो ऊपर वाला भाग है वह वृत्त के आकार का है और यहाँ पे नीचे वाला भाग भी वृत्त के आकार का है, इसकी भी त्रिज्या आर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, इसकी भी त्रिज्या क्या है, आर है। तो आप जानते हैं कि अब पहले तो वक्र पृष्ठ यानी यह जो भाग था, देखिए यह जो भाग था इसका हम क्षेत्रफल पहले ही निकाल चुके हैं, two pi R H plus, अब वृत्त के क्षेत्रफल को आपको पता होगा कि पाई आर स्क्वायर होता है, यहाँ पे दो वृत्त हैं ऊपर और नीचे दोनों, तो टू पाई आर स्क्वायर, वृत्त के क्षेत्रफल का क्षेत्र, क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे दो हैं तो टू पाई आर स्क्वायर, यहाँ से हमें कुछ कॉमन मिल रहा है, हमें टू को कॉमन मिल रहा है और क्या मिल रहा है, यहाँ से पाई मिल रहा है और, और क्या मिल रहा है, आप देखिए आर मिल रहा है, तो यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो हमें क्या मिल रहा है, या हम चलिए कॉमन ले लिए तो यहाँ से हमें देखिए ये आपका एच हो गया और यहाँ से आर बचा, ठीक है ना। यहाँ से देखिए आर स्क्वायर है तो एक घात कॉमन हो गया, यानी टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, ठीक है। तो यह आपका सूत्र होता है संपूर्ण पृष्ठ का, ठीक है ना। यह आपका सूत्र किसका होता है, संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र होता है टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, ठीक है ना। I hope कि इस फार्मूले को भी आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए आयतन की बात करते हैं। आयतन क्या होता है, तो आयतन जो होता है वह आपका होता है, देखिए क्षेत्रफल जो होता है, क्षेत्रफल यानी वृत्त का, यहां पे देखिए यह आपका, यहां पे आयतन की बात करें तो आयतन के लिए क्या करेंगे, देखिए आयतन जो होता है वो आधार का क्षेत्रफल और ऊंचाई का गुणा कर देते हैं तब हमें आयतन प्राप्त हो जाता है। आधार का क्षेत्रफल यानी वृत्त के आधार का क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर और ऊंचाई कितनी है, एच है, तो बेलन का जो आयतन होता है वह हो जाता है आपका पाई आर स्क्वायर एच. यह आपका बेलन के केस में यह सभी सूत्र होते हैं। वक्र पृष्ठ हमने पढ़ा, हमने संपूर्ण पृष्ठ पढ़ा और हमने आयतन पढ़ा। I hope कि आप घन, घनाभ, बेलन, इन तीनों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले को समझते हैं, यहाँ पे आगे वाले को। अब यहाँ पे समझते हैं शंकु। शंकु देखिए क्या है। यहाँ पे शंकु की आकृति आप देख रहे होंगे, तो यह शंकु की जो है क्या है, यह जो ऊंचाई है वह लंब लंबवृत्तीय ऊंचाई है, और यह जो होती है इसको यच से हम प्रदर्शित करते हैं, यह जो ऊंचाई है उसकी तिर्यक ऊंचाई होती है। क्या होती है? तिर्यक ऊंचाई या तिरछी ऊंचाई, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप नीचे वाला देखिए, शंकु कैसा होता है। शंकु आप जो बर्थडे कैप देखते हैं, जो बर्थडे वाली कैप आप पहनते हैं, तो वह जो है शंकु के आकार का होता है, और उसका निचला जो भाग होता है वह वृत्त के आकार का होता है। यह जो भाग है वह वृत्त का। अब इस वृत्त की जो त्रिज्या है वह आर है, और आप यह देख रहे होंगे कि यह जो है 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, यानी यह एक त्रिभुज हो गया, ठीक है ना, यह एक त्रिभुज हो गया। अब यहां से अगर हम पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करें तो यह जब 90 डिग्री है तो यह 90 डिग्री के सामने की भुजा क्या होती है, कर्ण होती है। यानी आपने पाइथागोरस प्रमेय में पढ़ा हुआ है कि जो कर्ण का वर्ग होता है वह बराबर होता है लंब के वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो लंब आपका एच स्क्वायर और प्लस आर स्क्वायर, यहां से यह सूत्र बन जाता है। अगर हम इस स्क्वायर को हटाएं तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एल बराबर रूट में H square plus R square, ठीक है। यह आपका सूत्र हो जाता है तिर्यक ऊंचाई का, ठीक है ना। इसमें आप आर को पहले भी लिख सकते हैं और एच को बाद में लिख सकते हैं, या आप इस रूप में भी लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पे प्लस चिन्ह है तो किसी को पहले लिखें, किसी को बाद में लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यह आपका सूत्र होता है तिर्यक ऊंचाई का। किसका सूत्र होता है? तिर्यक ऊंचाई का सूत्र होता है। तो यह होता है शंकु के तिर्यक ऊंचाई का सूत्र, ठीक है। I hope कि इस सूत्र को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब आइए देखिए, जो वक्र पृष्ठ होता है शंकु का, इसको आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे अगर इस फार्मूले को यहाँ पे अगर हम डिराइव करें तो यह काफी कॉम्प्लिकेटेड है, जो कि इसको समझाने में बहुत लंबा टाइम लगेगा, ठीक है ना। इसको काट कर एक एक भाग का हमें क्षेत्रफल निकाल कर, तो काफी लंबा है और आपका डेरिवेशन आपके लिए जरूरी भी नहीं है। तो सिंपल आपको याद रखना है वक्र पृष्ठ पाई आर और यल, यानी यह शंकु का वो क्या हो जाता है, वक्र पृष्ठ हो जाता है पाई आर यल, ठीक है। चलिए अब यहां से हम लोग बात करते हैं संपूर्ण पृष्ठ का, ठीक है ना। शंकु का वक्र पृष्ठ यहां पे होगा, पृष्ठ, ठीक है ना। ये सभी बातें हम लोग शंकु के केस में कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, शंकु, ठीक है। अब चलिए संपूर्ण पृष्ठ की बात करते हैं। संपूर्ण पृष्ठ, तो आपने देखिए संपूर्ण पृष्ठ यानी यह शंकु का यह वाला भाग तो हम लोग निकाल लिए, यहाँ पे वक्र पृष्ठ जो है यह, यह वाला भाग है पूरा। अब यहाँ पे देखिए कि जब इस वाले भाग में यानी पाई आर एल, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो नीचे वाला भाग था बेलन में क्या था कि नीचे भी गोला बन रहा था, वृत्त बन रहा था और ऊपर भी वृत्त बन रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गोला केवल नीचे ही बन रहा है। यानी अब इसके भी क्षेत्रफल को अगर जोड़ देंगे तो वह संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। अब यहाँ पे यह अगर वृत्त है तो इसका जो क्षेत्रफल होता है वह होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. यहाँ से कॉमन ले लेते हैं तो हमें पाई कॉमन मिल गया, आर मिल गया, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ से पाई आर कॉमन मिल गया तो यहाँ पे यल हुआ और यहाँ पे देखिए आर स्क्वायर है तो एक घात तो कॉमन हो गया, एक आर बचा। तो संपूर्ण पृष्ठ का फार्मूला हो जाता है शंकु का पाई आर ब्रैकेट में यल प्लस आर, यह संपूर्ण पृष्ठ हो जाता है। चलिए अब आयतन की बात करें अगर आयतन की, तो आयतन जो इसका होता है, आपने बेलन का पढ़ा, क्या पढ़ा आपने, पाई आर स्क्वायर एच। अब बेलन के आयतन का अगर एक तिहाई कर दें, यानी एक बटे तीन भाग कर दें, तो यह जो फार्मूला होता है वह शंकु का हो जाता है। यानी शंकु के आयतन का फार्मूला होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, I hope कि आप शंकु को भी अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए गोला के बारे में बात करते हैं यहाँ पे। अब देखिए यह आपका एक गोला है, ठीक है। अच्छा चलिए अब यहाँ पे एक बात आपको बता दें कि गोले का वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ एक ही होता है। क्यों एक ही होता है यह समझिए। यहां पे आप देख रहे हैं कि यह इसमें कोई भी भाग आपका फ्लैट नहीं है, पूरा क्या है, पूरा एक वक्र ही है, पूरा सभी मुड़े हुए भाग हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसका वक्र पृष्ठ पूछे या संपूर्ण पृष्ठ पूछे वह एक ही होता है, इसीलिए इन दोनों को मिलाकर हम सिंपल कह देते हैं कि पृष्ठीय क्षेत्रफल कह देते हैं। पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या कहते हैं, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है ना। अगर आपसे कहे कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तब भी वही फार्मूला होगा, और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कहे तब भी वही फार्मूला होगा। तो देखिए इसके फार्मूले को भी आपको याद रखना पड़ेगा। और इसका वक्र पृष्ठीय या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। इसका डेरिवेशन काफी कॉम्प्लिकेटेड है तो अधिक करने की जरूरत नहीं है। हमारा सजेशन होगा, आपको सलाह होगा कि इस फार्मूले को आप लर्न कर लें, याद कर लें, ठीक है। तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपका होगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। चलिए गोले के आयतन की बात करते हैं। अगर आयतन की बात करें यहां पे तो आयतन क्या होगा, देखिए आपने यहां पे पढ़ा, देखिए यहां पे पाई आर स्क्वायर एच। अब इसमें ऊंचाई तो कहीं है ही नहीं, तो जो ऊंचाई है वो अभी किसमें बदल जाएगी, त्रिज्या में, यानी इसका क्या हो जाएगा, देखिए पाई आर क्यू, यानी अगर एच आर हो जाए तो इसका गुणा होगा आर स्क्वायर में तो आर क्यू हो जाएगा, और यहां पे जो वन बाई थ्री है यह हो जाता है आपका चार बटे तीन, ठीक है ना। यहां पे क्या हो जाएगा, चार बटे तीन पाई आर क्यू, यह गोले के आयतन का फार्मूला होता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इतनी बातें आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब यहां पे देखिए कि हम लोग बात करेंगे अर्धगोला के बारे में। किसके बारे में, अर्धगोला के बारे में। यहाँ पे अर्धगोला क्या होता है, तो अगर इस गोले को अगर हम काट दें यहां से, जैसे देखिए यह क्या है गोला, एक बॉल है, जैसे आप फुटबॉल खेलते हैं या क्रिकेट बॉल जो होती है वो बिल्कुल गोल होती है। अब उसको अगर हम इस टाइप से काट दें तो आप देख रहे हैं कि यह आपका एक अर्धगोला बन गया, आधा गोला। अब अगर अर्धगोला की हम बात करें तो देखिए इसमें अब अर्धगोले में जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा वह क्या होगा, देखिए इसमें वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, ध्यान रखिएगा क्यों अभी बताते हैं। देखिए क्योंकि यह वाला जो भाग है वह क्या हो गया, यह तो कर्व है, लेकिन यह क्या हो गया, यह फ्लैट सरफेस हो गया ऊपर वाला भाग। जब आप ऐसे कट करेंगे तो यह वाला जो ऊपर वाला भाग होगा वह क्या होगा, आधा, यहाँ पे आप देखिए यह फ्लैट हो गया ना यह पूरा, तो इसलिए इसमें वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ दोनों अलग अलग हो जाते हैं। तो चलिए वक्र पृष्ठ की बात करें तो वक्र पृष्ठ यहाँ पे आपने देखिए गोले के किस्म निकाला है फोर पाई आर स्क्वायर. अगर इसका आधा कर देंगे तो वह अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ हो जाए, अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ हो जाएगा। इसका आधा का मतलब कि इसमें दो से भाग दे दें तो चार में दो से भाग देंगे, आधा किसी चीज का करना रहता है तो हम क्या करते हैं, दो से डिवाइड कर देते हैं। तो दो से जब इसमें भाग देंगे, दो दूनी चार यानी टू, और फिर आगे पाई आर स्क्वायर है तो पाई आर स्क्वायर लगा देंगे यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर. अच्छा, अब संपूर्ण पृष्ठ की बात करें, यहाँ पे सभी क्या थे, वक्र ही थे, तभी हमें जो है संपूर्ण पृष्ठ और वक्र पृष्ठ दोनों एक ही हो गया। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह तो वक्र है, लेकिन यहाँ पे यह क्या, यह फ्लैट सरफेस बन रहा है जो यह कटा हुआ भाग है। तो यहाँ पे अगर संपूर्ण पृष्ठ की बात करें अर्धगोला केस में, तो वक्र पृष्ठ तो रहेगा ही टू पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह भी क्या एक बन रहा है, एक वृत्त की तरह बन रहा है। अगर यह इसकी त्रिज्या आर हो जाएगी तो यह क्या बन रहा है, एक वृत्त की तरह बन रहा है, और इसका जो क्षेत्रफल होता है वह होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। यह क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो अब यहाँ पे देख रहे हैं टू पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर का मतलब कि एक पाई, यहाँ पे कुछ नहीं है गुणांक में तो एक होता है, तो दो और एक तीन, तो यह हो जाता है तीन पाई आर स्क्वायर. यह हो जाता है किसका, अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ, ठीक है। अच्छा, अब चलिए अर्धगोले के आयतन की बात करते हैं। तो आयतन भी यह गोले का आधा होता है, यानी गोले का आपने देखा चार बटे तीन पाई आर क्यू. अब इसका आधा का मतलब कि हमने बताया दो से भाग कर देंगे, इसमें जब दो से भाग करेंगे दो दूनी चार और दो बटे तीन पाई आर क्यू, तो यहां पे आयतन हो जाएगा दो बटे तीन पाई आर क्यू, ठीक है। यह आपका अर्धगोले का आयतन हो गया। I hope कि आप सभी फार्मूलों को अच्छी तरह समझ गए होंगे। एक एक फार्मूलों को हमने आपको बहुत बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास किया है और उम्मीद करते हैं कि प्रत्येक फार्मूले को आप अच्छी तरह जरूर समझ गए होंगे। यहाँ पे सभी फार्मूलों को हमने लिख रखा है, आइए उन फार्मूलों को एक बार देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले, अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमने घन का लिख रखा है, तो घन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है स्टूडेंट्स फोर ए स्क्वायर, ठीक है। घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर। घन का आयतन होता है ए का क्यू, जहां पे ए उसकी भुजाएं हैं, ध्यान रखिएगा यह जो है ए क्या है, घन की भुजा है। अब घनाभ की बात करते हैं, सूत्र नंबर चार है आपका, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, घनाभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू, यहाँ पे टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी, ठीक है ना। घनाभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी। घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू ब्रैकेट में length breadth plus breadth height plus height length, ठीक है। घनाभ का आयतन बराबर लेंथ गुणे ब्रेड्थ गुणे हाइट। अब बेलन की बात करते हैं तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर एच, ठीक है ना। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर एच। बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर. बेलन का आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। चलिए शंकु की बात करते हैं, शंकु को देख लेते हैं।
तो शंकु का वक्र पृष्ठ बराबर पाई आर यल, शंकु का संपूर्ण पृष्ठ बराबर पाई आर ब्रैकेट में यल प्लस आर, ठीक है, पाई आर ब्रैकेट में यल प्लस आर, ठीक है। शंकु का आयतन बराबर एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब आइए बेलन, अब शंकु हमने किसका किसका देख लिया, घन, घनाभ, बेलन, शंकु। अब गोला और अर्धगोला पे चलते हैं। अब यहाँ पे गोला का देखते हैं तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों एक ही होता है, अभी हमने आपको पीछे बताया है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, गोले का आयतन होता है चार बटे में तीन पाई आर क्यू. अर्धगोले की बात करते हैं तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर, यानी गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अगर आधा कर देंगे तो वह अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। अब अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, तो वह होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अर्धगोले का आयतन क्या होता है, तो दो बटे में तीन पाई आर क्यू, ठीक है। तो यह सभी फार्मूले हुए पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन का, और I hope कि सभी फार्मूलों को आप अच्छी तरह समझ भी गए होंगे। हमने अपनी तरफ से बेहतर प्रयास किया है कि आपको सभी फार्मूलों को बिना रट्टा लगाए आप इसको याद कर सकते हैं, ऐसा मैं विश्वास करता हूं। अगर आपके मन में कहीं पे कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक मात्रा में अपने दोस्तों तक शेयर करें। इस चैनल पे बहुत जल्दी ही आपका पूरा सिलेबस आपका ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। हम ट्वेल्व लेसन पढ़ रहे हैं, पीछे के सभी चैप्टर आपके कंप्लीट कर दिए गए हैं। अगर कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा लिंक मिल जाएगा, उन सभी चैप्टर को आप देख सकते हैं। और बहुत जल्दी ही आपका पूरा चैप्टर आपका समाप्त हो जाएगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसके बाद सांख्यिकी और प्रायिकता, बस यही चैप्टर आपके बचे हुए हैं। बहुत जल्दी हम प्रयास करेंगे कि वह खत्म हो जाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। उपस्थित होते हैं प्रश्नावली के साथ। धन्यवाद।